Hello everyone, welcome back to my channel. So guys, आज की इस वीडियो में आपको स्टाइलिश naira cut kurti की कटिंग एंड Stitching करना बताऊंगी। यह कुर्ती आजकल काफ़ी ज़्यादा ट्रेंडिंग में चल रही है। इस वीडियो में मैंने आपको फुल डिटेल के साथ कुर्ती की कटिंग एंड Stitching करना बताया है। वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। इस मेजरमेंट से आप किसी भी साइज़ की कुर्ती को रेडी कर सकते हैं। कुर्ती को अलग लुक देने के लिए इसमें मैंने फैब्रिक लटकन और लेस का यूज किया है। यह लुक कुर्ती का आजकल काफ़ी ट्रेंड कर रहा है। सबसे पहले हम फैब्रिक देख लेते हैं। कुर्ती को बनाने के लिए मैंने ढाई मीटर फैब्रिक लिया है और यह फैब्रिक रियोन का है। मेरे पास जो फैब्रिक है वो रियोन का है। एंड कुर्ती को अलग लुक देने के लिए इसमें हम गोटा पट्टी लेस का यूज़ करेंगे। तो यहाँ पर मैंने सात मीटर लेस ली है एंड ढाई मीटर फैब्रिक लिया है। सबसे पहले हम टॉप पार्ट की कटिंग करेंगे। इसके लिए हमें कपड़े को लंबाई से चार भागों में रखना है। इस तरह हमें फैब्रिक को लंबाई से चार भागों में रखना है। अभी टॉप पार्ट की लेंथ लेंगे। टॉप पार्ट की लेंथ नॉर्मल कुर्ती में हम चौदह इंच पर रखते हैं। इस कुर्ती में हमें एक इंच ज़्यादा लेना होता है, इसलिए यहाँ पर पंद्रह इंच पर मार्क लगा रही हूँ और एक इंच यहाँ पर ज़्यादा ले रही हूँ सिलाई मार्जिन के लिए। टॉप पार्ट की लेंथ पंद्रह इंच ली है, एक इंच ज़्यादा ले लेंगे। ज़्यादा हमें इसलिए लेना होता है ताकि हमारा कमर वाला पार्ट ना दिखे। तो सोलह इंच पर टॉप पार्ट को कट कर लेंगे। अभी शोल्डर का मार्क लगाएंगे। शोल्डर की लंबाई है चौदह इंच, चौदह को हाफ किया सात इंच आया, सात पे मार्क लगा दिया। और आर्महोल की लेंथ भी हम सात इंच ही रखेंगे। यहाँ पर हमें एक सीधी लाइन ड्रॉ कर देनी है। अभी फिटिंग का मार्क लगाएंगे। तो फिटिंग में चेस्ट की लंबाई बत्तीस इंच पर है। बत्तीस को चार से डिवाइड करना है। बत्तीस को चार से डिवाइड किया, आठ इंच आया और आठ में हमें डेढ़ से दो इंच एक्स्ट्रा लेना है सिलाई मार्जिन के लिए। तो यहाँ पर मैंने डेढ़ इंच एक्स्ट्रा रखा है। अभी इन मार्कों को इस तरह नीचे तक मिला देंगे तिरछी लाइन ड्रॉ करते हुए। अभी हम वेस्ट में प्लेट का मार्क लगाएंगे। जितने भी आपकी वेस्ट की लेंथ हो उसको हमें हाफ कर लेना है और वहाँ पर मार्क लगा देना है। इस मार्क से ऊपर की तरफ हम साढ़े तीन इंच पे मार्क लगाएंगे। प्लेट की लेंथ मैंने साढ़े तीन इंच पे रखी है, तो इस तरह प्लेट का मार्क लगा देंगे। अभी एक इंच पर आर्महोल में गहराई देंगे और फ्रंट पार्ट में आधे इंच पर गहराई दे देंगे। अभी हम फिटिंग और आर्महोल की कटिंग कर लेंगे। अभी नेक का मार्क लगाएंगे। फ्रंट पार्ट को हटा देंगे, बैक पार्ट को सेंटर से फोल्ड करेंगे। विड्थ रख रही हूँ तीन इंच और बैक नेक को डीप में रखा है तीन इंच। यहाँ पर हमें एक बॉक्स बना देना है और नेक का शेप दे देंगे। शेप देते हुए नेक को हमें कट कर लेना है इस तरह।
अभी हम फ्रंट नेक को कट करेंगे। विड्थ रखेंगे तीन इंच और डीप में रखेंगे पाँच इंच। आप चाहें तो बैक नेक और फ्रंट नेक को सेम रख सकते हैं। फ्रंट नेक मैं डीप रखूँगी, तो इसकी डीप नेक मैंने पाँच इंच रखी है। बॉक्स बनाते हुए शेप दे देंगे और शेप के अकॉर्डिंग कटिंग कर लेंगे। इस तरह हमें फ्रंट को कट कर लेना है। टॉप पार्ट की कटिंग होने के बाद बाजू को कट करेंगे। सबसे पहले फैब्रिक को चार भागों में रख लेना है। बाजू की लेंथ रखी है पंद्रह इंच, एक इंच ज़्यादा रख लेंगे सिलाई मार्जिन के लिए। और बाजू में आर्मोल की लेंथ साढ़े आठ इंच पर रखेंगे। इस तरह साढ़े आठ इंच पर मार्क लगा देंगे। जहाँ पर बाजू की खुली साइड है वहाँ पे नीचे की तरफ ढाई इंच पर मार्क लगाएंगे। इस तरह ये मार्क हमें ढाई इंच पे लगाना है और यहाँ पर एक सीधी लाइन ड्रॉ कर देनी है। इस मार्क से हमें बाजू का शेप दे देना है। इस तरह बाजू में बॉटम की लेंथ पाँच इंच पर है, एक इंच ज़्यादा लेते हुए मार्क लगा देंगे। आर्मोल वाले मार्क और बॉटम वाले मार्क को मिलाते हुए तिरछी लाइन ड्रॉ कर लेनी है। तो इस तरह अपने मार्क के अकॉर्डिंग बाजू की कटिंग कर लेंगे। सेंटर पे एक कट लगाएंगे और इस तरह हमें बाजू को भी कट कर लेना है। अभी हम बॉटम की लेंथ लेंगे। यह जो कुर्ती बनकर तैयार होगी वो सैंतालीस इंच पर तैयार होगी। उसमें से हमें पंद्रह इंच ऊपर की तरफ निकाल देना है, जो हमारा टॉप पार्ट बनकर तैयार होगा, और सैंतालीस इंच पर मार्क लगा देंगे। उसमें एक इंच हम ज़्यादा ले लेंगे सिलाई मार्जिन के लिए, तो अड़तालीस इंच पर मैंने मार्क लगाया है। जितने भी आपकी कुर्ती की लेंथ हो उसमें से हमें टॉप पार्ट की लेंथ निकाल देनी है और मार्क लगाते हुए एक इंच ज़्यादा लेना है। उसके बाद एक्स्ट्रा फैब्रिक को हम हटा देंगे इस तरह। ये फैब्रिक की जो विड्थ है वो बयालीस इंच पर है। बयालीस इंच पर हमारी प्लेट आएंगी। बचे हुए फैब्रिक से हम लटकन और नेक बना लेंगे। कटिंग होने के बाद Stitching करेंगे। सबसे पहले हम नेक को रेडी करेंगे। नेक पर हम गोटा पट्टी लेस का यूज करेंगे। लेस को नेक पर लगाने का मैं आपको बहुत ही आसान तरीका बताऊंगी, जिसमें आपको पेस्टिंग की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। सबसे पहले हमें लेस की जो राइट साइड है वो हमें ऊपर की तरफ ही रखनी है और रखते हुए किनारियों पर क्वार्टर इंच की दूरी पर सिलाई लगा देंगे। ये सिलाई हमें ज़्यादा नहीं लगानी है, क्वार्टर इंच की दूरी पर ही लगानी है। इस तरह किनारियों पर रखते हुए सिलाई लगा देंगे पूरे में।
किनारियों पर रखते हुए क्वार्टर इंच की दूरी पर सिलाई लगा देनी है। उसके बाद हमें एक नेक पट्टी कट करेंगे। इस पट्टी की जो राइट साइड रहेगी वो नीचे की तरफ रहेगी और इस पर भी हमें क्वार्टर इंच की दूरी पर सिलाई लगानी है। जितनी सिलाई हमने लेस पे लगाई थी उतनी सिलाई हमें इस पट्टी पर लगानी है। तो इस तरह इसको रखते हुए इस पर भी हम सिलाई लगा देंगे। सिलाई लगाने के बाद यहाँ पर छोटे छोटे कट लगाएंगे ताकि पट्टी हमारी राइट साइड की तरफ अच्छे से फोल्ड हो जाए, इसमें सिलवटें ना आए। और एक सिलाई लगा देंगे। इस तरह फोल्ड करते हुए टॉप स्टिच लगा देना है। अगर आप इस तरह नेक को रेडी करेंगे तो बहुत ही फिनिशिंग के साथ आपकी लेस अटैच होगी। इस तरह हमें फ्रंट नेक को रेडी कर लेना है एंड बैक नेक को नॉर्मली रेडी कर लेंगे। फ्रंट नेक पर एंड स्टिच कर देंगे, दोनों की राइट साइड अंदर की तरफ रख देंगे और कंधे भी जॉइंट कर लेंगे। अभी हम बाजू को अटैच करेंगे। बाजू की राइट साइड नीचे की तरफ रहनी चाहिए। सेंटर से सेंटर मिलाते हुए आधे इंच की दूरी पर यहाँ पर हमें सिलाई लगा देनी है और बाजू को भी अटैच कर लेना है। इस तरह से सिलाई लगाते हुए बाजू को भी अटैच कर लेंगे एंड इसी के अकॉर्डिंग दूसरी साइड बाजू को अटैच करेंगे। आधे इंच की दूरी पर सिलाई लगा देंगे और अटैच कर लेंगे। ऐसे हमें बाजू को रेडी कर लेना है। अभी बाजू के बॉटम को आधे इंच की दूरी पर डबल फोल्ड करना है और सिलाई लगा देनी है। इस तरह आधे इंच की दूरी पर डबल फोल्ड कर लेंगे और सिलाई लगा देंगे। सिलाई लगाने के बाद जहाँ पर हमने सिलाई लगाई है वहाँ पे हम लेस को रखेंगे, गोटा पट्टी लेस को रखेंगे और इसके ऊपर एक सिलाई लगा देंगे। आप चाहें तो बाजू को ऐसे भी रख सकते हैं, लेकिन लेस लगाने के बाद इसका लुक और भी अच्छा आएगा। तो लेस को हम बाजू के अंदर अटैच कर लेंगे इस तरह से एंड इसी के अकॉर्डिंग हम दूसरी बाजू को रेडी कर लेंगे। बाजू को अटैच करने के बाद हमने जो प्लेट का मार्क लगाया था उसको हमें इस तरह फोल्ड करते हुए जहाँ तक हमने मार्क लगाया था वहाँ तक हमें सिलाई लगा देनी है, बैक और फ्रंट दोनों पार्टों में। टॉप पार्ट को रेडी करने के बाद बॉटम को रेडी करेंगे। बॉटम की किनारियों को हमें आधे इंच की दूरी पर डबल फोल्ड करना है और सिलाई लगाते हुए लेस को अटैच कर लेंगे। इसी के अकॉर्डिंग हम बची हुई किनारियों को रेडी करेंगे। आधे इंच की दूरी पर डबल फोल्ड कर लेना है और फोल्ड करते हुए सिलाई लगा देंगे।
तो इस तरह हमें किनारियों को फोल्ड करते हुए इसके अंदर लेस को भी अटैच कर लेना है। अभी हम बॉटम में प्लेट डालना स्टार्ट करेंगे। तो जितने भी आपकी कमर की लेंथ हो उसी के अकॉर्डिंग हमें यहाँ पर प्लेट डालनी है। यहाँ पर कमर की जो लेंथ है वो चौदह इंच पर है, तो चौदह इंच पर हमारी टोटल प्लेट आनी चाहिए। तो उसी के अकॉर्डिंग हम यहाँ पर प्लेट डाल देंगे चौदह इंच पर। सो इस तरह मैंने चौदह इंच पर यहाँ पर प्लेट डाल दी है एंड इसी के अकॉर्डिंग बैक पार्ट को भी रेडी कर लेंगे। अभी हम बॉटम और टॉप को एक दूसरे के साथ अटैच करेंगे। तो सबसे पहले दोनों का सेंटर लेंगे, दोनों को इस तरह सेंटर से फोल्ड करेंगे और एक मार्क लगा देंगे। एंड इसी के अकॉर्डिंग हम टॉप पार्ट का सेंटर लेंगे। सेंटर से सेंटर मिलाते हुए इन पर हम सिलाई लगाएंगे। दोनों की जो राइट साइड रहनी चाहिए वो अंदर की तरफ रहनी चाहिए। जहाँ पर हमने मार्क लगाया था वहाँ पे हम आलपिन लगा देंगे। सेंटर पर हमें आलपिन लगा देनी है। उसके बाद हम बॉटम और टॉप को एक दूसरे के साथ अटैच कर लेंगे। ध्यान रखिएगा आप, दोनों की राइट साइड हमें अंदर की तरफ रखनी है और यहाँ पर आधे इंच पर सिलाई लगाते हुए दोनों को अटैच कर लेंगे। हमने जो सेंटर पर आलपिन लगाई थी उसको निकालते हुए सिलाई लगा देनी है। हमने बॉटम में चौदह इंच पर प्लेट डाल दी थी, उसी के अकॉर्डिंग हमारा यहाँ पर मार्क आया है। सो आप देख सकते हैं बिल्कुल मार्क के अकॉर्डिंग हमारे यहाँ पर प्लेट आई है। तो साइडों में जो मार्क बचा है हमारा वो डेढ़ इंच पर मार्क हमारा बच चुका है और यहाँ पर हमारे मार्क के अकॉर्डिंग प्लेट आ चुकी है। उसके बाद अपने मेजरमेंट के अकॉर्डिंग फिटिंग में हम सिलाई लगाएंगे। बाजू का आपका जो भी मेजरमेंट हो सिलाई लगा देंगे। फिटिंग में हम मार्क लगाते हुए सिलाई लगाएंगे। अभी हम स्लिट को रेडी करेंगे। यहाँ पर जो फैब्रिक है इस फैब्रिक को हमें ऊपर की तरफ फोल्ड करना है और इसके पास से हमें सिलाई को बाहर निकाल देना है। इस फैब्रिक को इस तरह ऊपर की तरफ फोल्ड कर देंगे और इसके पास से हम सिलाई को बाहर निकाल देंगे। अगर इस तरह हम फिटिंग में स्लिट को रेडी करेंगे तो बहुत ही फिनिशिंग के साथ राइट साइड की तरफ हमारी सिलाई आएगी और स्लिट भी हमारी बनकर रेडी हो जाएगी। तो इसी के अकॉर्डिंग हम दूसरी साइड को भी रेडी कर लेंगे। एंड आप देख सकते हैं काफ़ी फिनिशिंग आई है हमारी। उसके बाद हम स्लिट पर फैब्रिक लटकन अटैच करेंगे। फैब्रिक लटकन वाले वीडियो देखना चाहते हैं तो लिंक मैं एंड स्क्रीन में दे दूंगी। स्लिट के रॉन्ग साइड की तरफ हमें फैब्रिक लटकन को रखना है, इस तरह डोरी को रखना है। दोनों डोरियों को हमें इस तरह पास में रखते हुए यहाँ पर पक्की सिलाई लगा देनी है इस तरह से।
पक्की सिलाई हमें यहाँ पर लगा देनी है। इसी के अकॉर्डिंग दूसरी साइड को रेडी कर लेंगे। इस तरह लटकन अटैच कर लेंगे। उसके बाद हम बॉटम पार्ट को भी आधे इंच की दूरी पर डबल फोल्ड करेंगे और सिलाई लगा देंगे। फैब्रिक लटकन को भी हमें दोनों स्लिट के अंदर अटैच कर लेना है। फैब्रिक लटकन लगाने के बाद कुर्ती का लुक और भी अच्छा आएगा।